दोस्तों, आज आप इस वीडियो में जानेंगे, क्या आप ब्रह्मांड से बातें कर सकते हैं? आप इस प्रकृति से, इस ब्रह्मांड से हर वो चीज मांग सकते हैं जो आप अपने लाइफ में पाना चाहते हैं, और यह ब्रह्मांड आपके उन सभी इच्छाओं को पूरा भी करेगा। क्या आप जानते हैं कि हमारे ब्रह्मांड ने ही हमें रचा है और उसके पास वो शक्ति है जिससे वो हमारा, आपका, हम सभी का जीवन बदल सकता है। बस शर्त ये है कि हम अपने आसपास उस सकारात्मक ऊर्जा से घिरे जिससे हमारी हर बात ब्रह्मांड तक पहुंच सके। हम सभी जानते हैं कि हमारी सोच, हमारे विचारों की अपनी एक वाइब्रेशन फ्रिक्वेंसी है, जिसे यदि आप एक बार अपने इस ब्रह्मांड से कनेक्ट करना सीख जाएं, उससे अपना संपर्क स्थापित कर लिया और एक बार अपने ब्रह्मांड की शक्ति को महसूस कर लिया तो आपको आपकी किसी भी इच्छा को पूरी होने से कोई नहीं रोक सकता। असल में आप अपने वर्तमान जीवन में जिन लोगों से मिलते हैं और जिन नए अनुभवों को प्राप्त करते हैं, वो सभी आपके मन द्वारा आकर्षित की गई ऊर्जा का परिणाम स्वरूप है। और आज इस वीडियो में हम आपको यह बताने जा रहे हैं कि किस प्रकार आप ब्रह्मांड से संचार कर सकते हैं, बात कर सकते हैं और हर वो चीज मांग सकते हैं जिसकी आप इच्छा रखते हैं। इस सिद्धांत को चुनने का अर्थ है कि आप अपने भीतर की आंतरिक फ्रीक्वेंसी को बदलना चाहते हैं और किसी विशेष अनुभव को प्राप्त करने के लिए, जीवन में नए अवसरों को आकर्षित करने के लिए अलग तरीके से सोचना चाहते हैं। तो क्या आप उस समय के लिए तैयार हैं जब आप अपनी चेतना यानी फ्रीक्वेंसी और ऊर्जा के स्तर को बढ़ाकर यूनिवर्स से बात करते हैं, तो यहाँ आपके आसपास के वातावरण में यानी कि इसका असर आपके आसपास देखने को मिलता है। इससे आपकी ऊर्जा नए प्रकार के अनुभव प्राप्त करने के लिए ब्रह्मांड से उन्हें आकर्षित करती है, क्योंकि हमें इस नियति ने रचा है। इसलिए हमारे आसपास वो शक्ति है जिससे हम अपने जीवन में प्रकट होने वाली घटना को स्वयं बना सकते हैं। आप अपनी प्रार्थना यूनिवर्स में भेज सकते हैं और उन्हें स्वयं तक वापस आता महसूस कर सकते हैं, बिल्कुल एक गूंजती आवाज की तरह। और अगर आप इस शक्ति को समझना चाहते हैं या अपने जीवन में उन घटनाओं को प्रकट करना चाहते हैं जिनकी आप इच्छा रखते हैं, फिर चाहे वो कोई नया रिश्ता हो, नई जॉब हो, ढेर सारा पैसा हो या फिर मन की शांति हो, वो सब कुछ पा सकते हैं। और आज के इस वीडियो में अब आपको बताने जा रहे हैं वो आसान सा तरीका जिसकी मदद से आप ब्रह्मांड से बात कर सकते हैं और वो हर चीज मांग सकते हैं जिसकी आप इच्छा रखते हैं। इन तरीकों को आप एक तरह से ब्रह्मांड का फोन नंबर कह सकते हैं। तो क्या आप तैयार हैं उस फोन नंबर को जानने के लिए? तो चलिए शुरू करते हैं।
नंबर 1, ब्रह्मांड के साथ अपना संबंध विकसित करिए। दोस्तों, अगर आपने Law of attraction का इस्तेमाल कभी नहीं किया या आप नहीं जानते कि ब्रह्मांड किस तरीके से काम करता है, तो आपको ब्रह्मांड के साथ इसी समय एक ऐसा संबंध स्थापित करने की ज़रूरत है जिससे आप ये जान पाए कि हमारा यूनिवर्स कैसे काम करता है। हमारा ब्रह्मांड सबसे रहस्यमय चीज़ है। आज तक कोई भी वैज्ञानिक और विज्ञान की बड़ी से बड़ी खोज इसके सभी रहस्यों को सुलझा नहीं पाई। ये सबसे शक्तिशाली है, ये अनंत है, इसके पास सब कुछ है। इसलिए ब्रह्मांड के साथ एक गहरा संबंध बनाने के लिए आपको सबसे पहले इसकी असीम शक्ति और इसके ऊपर भरोसा करना होगा और पूरे धैर्य से इसके चमत्कार का इंतजार करना होगा। आप ब्रह्मांड की शक्तियों का आह्वान किसी भी रूप में कर सकते हैं। सरल भाषा में कहें तो ब्रह्मांड आपकी प्रार्थना का उत्तर आपको किसी भी रूप में दे सकता है। आकाश में एक पंछी के उड़ान से भी आपको संकेत मिल सकता है या फिर अचानक से एक फोन कॉल के रूप में आपको ये संकेत किसी भी रूप में मिल सकता है। बस आपको पूरी दृढ़ता से ब्रह्मांड के ऊपर विश्वास रखना होगा। अपने मन मस्तिष्क में पूरी तरीके से शांति रखनी होगी और ब्रह्मांड की शक्तियों में अपनी आस्था को विकसित करना होगा, उस पर विश्वास रखना होगा। नंबर 2, अपना लक्ष्य निर्धारित करिए। दूसरा स्टेप यह समझने से संबंधित है, ब्रह्मांड से आखिर क्या पूछना चाहते हैं, आप उससे क्या आशा रखते हैं, उससे क्या मांगना चाहते हैं। जब आप उससे जो मांगते हैं तो आपको वो निश्चित रूप से ही मिलता है। उसके पूरे होने के संकेत आपको मिलते हैं, उन रास्तों के संकेत आपको मिलते ही है, पर यह नहीं कहा जा सकता कि आप उन्हें बिल्कुल उसी तरीके से पाएंगे जैसा आपने मांगा था, क्योंकि अगर आपने अपने दिल में किसी के प्रति नफरत और नकारात्मकता लेकर ब्रह्मांड से जुड़ने का प्रयास किए हैं तो आपकी प्रार्थना असफल हो सकती है। पूरे दिल से पूरी इज्जत भावना के साथ ब्रह्मांड को महसूस करिए। अपने मन में किसी प्रकार का द्वेष ना रखें। अपने अच्छे इरादों को ब्रह्मांड तक पहुंचाने का प्रयास करें और अपने दिल की आवाज़ सुनें और महसूस करें कि वास्तव में उसकी इच्छा क्या है। अपनी आंखें बंद करें और अपना पूरा ध्यान अपने दिल पर और अपनी सांसों पर केंद्रित करें और गहरी सांस लें। एक बार ब्रह्मांड के प्रति अपना संबंध स्थापित करने के संदर्भ में आपके इरादे मजबूत हो गए और आप उनके प्रति सचेत हो गए तो ब्रह्मांड की शक्तियां आसानी से आपके शरीर और आपके जीवन में आने का प्रयास करेंगी। वो आपके जीवन को बदलने का प्रयास करेंगी। नंबर 3, कल्पना करिए। कल्पना करने की शक्ति।
ब्रह्मांड के द्वारा, उस ईश्वर के द्वारा मनुष्य को दी गई एक अनमोल शक्ति है, जिसका उपयोग करके इंसान अपने जीवन में हर चीज को संभव कर पा रहा है। आप कल्पना करिए, अपने दिल में सच्ची इरादे लेकर अपनी आंखें बंद करिए और ब्रह्मांड की शक्तियों को देखना शुरू करिए या महसूस करिए कि आप उन शक्तियां का अनुभव करना है। अपने ब्रह्मांड से जो मांगा है उसकी कल्पना करिए, उसकी कल्पना करिए कि वो आपको मिल चुका है और अपनी पांचों इंद्रियों, अपने सभी सेंस का इस्तेमाल करिए और उसे महसूस करिए, उस वस्तु को महसूस करिए जिसे आपने मांगा है। अगर आपने किसी परिस्थिति की कल्पना की है तो उस परिस्थिति को साकार होता हुआ महसूस करिए, उसे अपनी पांचों इंद्रियों से महसूस करिए। अपनी भावनाओं के प्रति अपना पूरा ध्यान केंद्रित करने में ही इस शक्ति का रहस्य छुपा हुआ है। अपनी प्रार्थना को अनुभव करिए। अपनी प्रार्थना के प्रति आप जितनी अधिक भावना से जुड़ेंगे, महसूस कर पाएंगे, उन्हें अनुभव कर पाएंगे। आपकी प्रार्थना उतनी ही शक्तिशाली होगी और ब्रह्मांड आपके उन प्रार्थना को उतनी ही जल्दी पूरा करेगा। नंबर 4, ब्रह्मांड का आभार व्यक्त करिए। मित्रों, जब आप स्वयं को अपनी संपूर्ण सकारात्मक भावनाओं के साथ अनंत शांति और संवेदनशीलता में संयोजित कर लें, तो ये ब्रह्मांड से संवाद करने और उससे कुछ भी मांगने का सबसे सही समय है। शुरुआत एक धन्यवाद को व्यक्त करने से करिए, क्योंकि यह ब्रह्मांड में आपकी अनुभूति को भेजता है और आपके द्वारा भेजी गई प्रार्थना ब्रह्मांड स्वीकार कर लेता है। आपकी कृतज्ञता आपके हृदय ब्रह्मांड को अर्पित करते हैं। एक अलग वाइब्रेशन फ्रिक्वेंसी निकलती है जो ब्रह्मांड तक पहुंचती है। अपनी आंखें बंद करिए और अपने आप को उन वस्तुओं, उन परिस्थितियों के इर्द गिर्द खोजने का प्रयास करिए जिन्हें आपने मांगा है। पूरी तरीके से खुश रहिए और ब्रह्मांड के प्रति, इस ईश्वर के प्रति, प्रकृति के प्रति कृतज्ञता महसूस करिए। नंबर 5, खुद को मुक्त करिए। मित्रों, एक बार इन सभी बातों को अपने अंदर स्वीकार करने के बाद, इसे प्रयोग करने के बाद आप स्वयं पर से अपना पूरा कंट्रोल छोड़ दें। जब आप स्वयं में उन परिस्थितियों को अनुभव करें तो आपको इस विषय में चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। आपको यह सोचने की आवश्यकता नहीं है ये ब्रह्मांड ये शक्ति आपको कैसे देगा, क्योंकि यह रहस्य केवल और केवल ब्रह्मांड को ही पता है। इस शक्ति का यह अर्थ नहीं है कि आज से आप 24 घंटे बैठकर इसका प्रयोग करते रहे, ब्रह्मांड से बात करते रहे। असल में ये कोई साधारण वस्तु नहीं है जो ब्रह्मांड आपको किसी एक्सप्रेस कुरियर की तरह डिलीवर कर देगा। लेकिन अब आपको अपना जीवन और अधिक सकारात्मकता और चेतना से जीना होगा।
आपकी प्रार्थना का उत्तर आपको किसी न किसी रूप से मिलता है, जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया है। इसके लिए आप अपने आसपास हमेशा सजगता बनाए रखें और जागरूक रहें, क्योंकि ईश्वर आपको इसी तरीके से संकेत देता है। बस आपको उसे समझना होगा और अपने वातावरण में होने वाली हर घटना, हर बदलाव की जानकारी रखिए और ब्रह्मांड के सिग्नल को समझने की कोशिश करिए और उसी के अनुसार आप काम करिए। आपकी विश 100% पूरी होने लगेगी। अब इन सभी प्रक्रिया में सबसे ज़रूरी है नंबर 6, जो कहता है कि ब्रह्मांड पर पूरा भरोसा रखिए, उसी ईश्वर पर भरोसा रखिए। आपने जो भी मांगा है वो आपको मिलेगा, लेकिन वो आपको उस सही समय पर मिलेगा जो आपके लिए सही होगा। आपको विश्वास रखना होगा कि आपने जो प्रार्थना भेजी है, आपने जो विश भेजी है, ये आपके पास वापस आएगी, उचित समय पर आएगी। एक बार अपनी प्रार्थना को ब्रह्मांड को भेजने के बाद आपको उसके साकार होने की प्रक्रिया में विश्वास रखना होगा। हर दिन अपने दिल से उस प्रार्थना के प्रति भावनात्मक संवेदना रखनी होगी। ब्रह्मांड से बात करने के लिए और अपनी इच्छा को अपने जीवन में प्रकट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने उद्देश्य के प्रति स्पष्ट सोच रखना होगा। ब्रह्मांड को मिले जुले सिग्नल ना दे। पूरे धैर्य से अपनी सांसों पर और अपने मन पर ध्यान केंद्रित करें। उस चीज के बारे में सोचें जो आप ब्रह्मांड से चाहते हैं। उसके प्रति हृदय से प्यार रखें, अपना दिल साफ रखें, मन साफ रखें, पॉजिटिव रखें। अब जो चीज आपने ब्रह्मांड से मांगी है उसको अपनी पूरी भावना से महसूस करिए। ब्रह्मांड का आभार व्यक्त करिए। ब्रह्मांड तक अपनी प्रार्थना पहुंचाने के बाद उसे आपके जीवन में साकार होने का इंतजार करिए। अपने वातावरण में हो रहे बदलाव को महसूस करिए और ब्रह्मांड के उत्तर को कुछ समझने की कोशिश करिए और हमेशा ग्रहणशील रहिए। बस इतने में ये आपकी ये प्रक्रिया पूरी हो जाती है और आप ये विश्वास रखिए कि आपकी हर वो विश इस प्रक्रिया के बाद ब्रह्मांड तक आपकी विश पहुंची है। बस आप उसके पूरे होने का इंतजार करिए, वो पूरा होगी और अवश्य होगी। आपको आवश्यकता है तो केवल एक थोड़े से समय की, लेकिन इन सब के लिए सबसे ज़रूरी अगर कोई चीज़ है तो वह है थोड़े समय की, जिससे आप ब्रह्मांड से बात कर सकते हैं। ये आपको आध्यात्मिक रूप से ब्रह्मांड की अनंत शक्ति और रहस्यों से जोड़ेगा। आप स्वयं को एक ऐसी दुनिया में पाएंगे जहां आपके चारों तरफ केवल सकारात्मक ऊर्जा होगी। और जब आप इन सभी 6 रूल को फॉलो करेंगे तो आपकी हर वो इच्छा पूरी होगी जिस पर आपने कभी सोचा भी नहीं था कि इच्छा पूरी भी हो सकती है।
मित्रों, हम आशा करते हैं कि यह वीडियो आपको ब्रह्मांड से जोड़ने में सहायक होगी। आप पूरे दिल से ब्रह्मांड तक अपनी प्रार्थना पहुंचा दें और उसे स्वयं तक वापस आने का और अपने जीवन में साकार होने का इंतजार करिए। समझिए कि ब्रह्मांड आपसे क्या कहना चाहता है, उसमें विश्वास करिए। हमेशा सकारात्मक रहिए और ईश्वर पर भरोसा रखिए। और मेरी तरफ से ब्रह्मांड से बात करने, उस तक अपनी भावनाओं को पहुंचाने के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक।